नमस्कार इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे अगर किसी विक्ति की चो हिर्दे रेखा है वो गुरु परवत्तक मौस्ती है और दो या तीन भागों में विवाजित हो जाती है तो किसी विक्ति के जीवन के उपर क्या परभाव रहते हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि मेरी जानकारी वरी वीडियो आप तक पहुंसती रहें तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं किसी विक्ति की जो हिर्दे रेखा है यहां बुद्ध परवत जहां आपका समाप्त होता है वहां से निकलती है और इस परकार से गोल घूम करके गुरु परवत पे आ करके रुख जाती है तो दोस्तों ऐसे जो लोग होते हैं उनके अंदर कौन-कौन से गुण होते हैं उसके विशे में मैं आपको बता देता हूँ देखिए अगर आप इस परकार की रेखा किसी विक्ति के हाथ में देखते हैं तो ऐसे जो विक्ति होते हैं भक्ति भावाले होते हैं अर्थात ऐसे जो जो विक्ति होंगे मंदिर में जाना मस्जिद में जाना गुर्दवारे में जाना धार्मी कार्य करना ऐसे लोगों को पसंद रहता है ऐसे जो विक्ति होते हैं खुब दान दिख्षना करने वाले भी होते हैं अर्थात ऐसे जो जो विक्ति होंगे समाज में दान दिख्ष इसके सिवाए ऐसे जे वेक्ति होंगे जो भी कारे करेंगे वो धर्मा नुकूल करते हैं अर्थात ऐसे व्यक्ति जो होते हैं कोई भी ऐसा कारे नहीं करते हैं जिसके कारण इनको कहीं पे जा करके शरमसार होना पड़े या अपमानित होना पड़े इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होते हैं राजनीती के शेत्र में भी विशेश रूची लेते हैं अर्थात राजनीती के शेत्र में भी जाना ऐसे लोग पसंद करते हैं इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होंगे इनके अंदर वाक्षुद्धी रहती है वाक्षुद्धी रहती है अर्थात सुंदर वानी वाले ऐसे लोग होते हैं इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होते हैं नीती, न्याय, प्रदती, औचत्य ऐसे व्यक्तियों के अंदर अवश्यक रूप से रहता है इसके सिवाए ऐसे जो लोग होते हैं बहुत यदि कोमल सभाव वाले होते हैं अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे चोटी चोटी बात पर गुस्सा नहीं करते हैं कोई बहुत बड़ी बात हो जाए तो ऐसे व्यक्ति क्रोध करते हैं अन्नथा ऐसे जो व्यक्ति होंगे बहुत जादा शांत परवर्ति वाले होते हैं इसके सिवाए ऐसे जो लोग होते हैं की परकार के शास्त्रों का ग्यान भी रखते हैं अर्थात जोते शास्त्र के अंदर विज्ञान शास्त्र के अंदर ऐसे लोगों की विशेश रूची रहती है इसके सिवाए ऐसे जो विक्ति होते हैं इनके अंदर भोतियदिक आतम जाता है आप इनको कोई भी कारे दे दीजिए पूर्ण कुशलता के साथ ये विक्ति उस कारे को करते हैं अर्थात ये विक्ति किसी भी कारे को करने से कभी डरते या घबराते नहीं है जो भी कारे इनके सामने आ जाता है उसको पूर्ण कुशलता के साथ करने का परियास ऐसे लोग करते हैं तो इस परकार से बहुत सारे गुन ऐसे विक्तियों के अंदर रहते हैं जिन विक्तियों की जो हिर्दे रेका है गोल घूम करके गुरु परवत पे आ करके रुख जाती है लेकिन दोस्तों आपकी जो ये हिर्दे रेका है वो बिल्कुल गोल घूम करके परवत के ओपर ही दो या तीन भागों में विभाजित हो जाती है तो दोस्तों ऐसे जो लोग होंगे आप इन लोगों को कह सकते हैं यह जो व्यक्ति हैं बहुत ही अधिक भाग्यशाली व्यक्ति हैं अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे जितने भी मैंने आपको गुण बताए इन गुणों को आप त्रिगुनियों कित कर दीजिए अर्थात तीन गुणा कर दीजिए इतने गुणा से विक्तियों के अंदर रहते हैं तो दोस्तों ऐसे जो लोग होंगे इनके अंदर मातर भक्ती ही नहीं रहेगी ऐसे जो व्यक्ती होंगे धरम के कारियों के लिए आगे बढ़ करके कारे करते हैं ऐसे जो व्यक्ती होंगे मंदिरों का निर्मान करते हैं मस्जिदों का निर्मान करते हैं गुर्दवारों का नि भूती करते हैं इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होंगे व्यवार कुशल तो अवश्यक रूप से रहते हैं ऐसे व्यक्ति के अपनी पत्नी अपने रिष्ट दारों के सास्थ संभंध बहुत यbur मदूर रहते हैं अर्थात ऐसे व्यक्तिsk जोंगे समाज के अंदर मान सम्मान और प्रतिष्ठा अवश्य गूप से प्राप्त करते हैं राजनिति के शेत्र के अंदर ऐसे लोग बहुत ही अधिक प्रसिद होते हैं ऐसे जो व्यक्ति होते हैं मातर और मातर किसी शास्तर के अंदर ज्यानी नहीं रखते हैं ऐसे जो व्यक्ति होते हैं क पांडित्ते के अंदर धरमकारियों के अंदर इसके सिवाए जोतिशकारियों के अंदर अवशक रूप से सफल होते हैं इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होंगे इनके अंदर वाक्षुद्धी रहती है वाक्षिद्धी रहती है दया धरम करने वाले असे लोग होते हैं बस आ अगर आप देखते हैं, किसी विक्ति के हाथ में यह जो हिर्देरेखा है, नीचे की तरफ आ जाते हैं और मंघल पर वद तक पहुंझ जाती हैं, तो ऐसे जो विक्ति होते हैं, इनके अंदर हर कारे को लेकर के एक अनुशासन भी आजाता है, ऐसे जो विक्ति होंगे, जिस भ मंदिर का निर्मान करके रहेंगे इसके सिवाए ऐसे जो व्यक्ति होते हैं किसी भी कारे को पून अनुशासन के साथ पूरा करने का प्रयास करते हैं चाहे वो कोई भी कारे हो उसको पून अनुशासित तरीके से पून करने का ऐसे लोग प्रयास करते हैं ऐसे लोगों के सम्मान और प्रतिष्ठा भी ऐसे लोग आवश्यक रूप से पाते हैं इसके सिवाए ऐसे जो लोग होते हैं अच्छी आयू वाले भी होते हैं अर्थात ऐसे विक्तियों की जो आयू होती है वो भी निश्चित रूप से लंबी होती है क्यों लंबी होती है क्योंकि मैंने लंबी है स्पष्ट है जीवन रेखा पूर्ण है तो निश्ची थी ऐसे विक्ति की जो आयू होगी वह भी बहुत यह दिक लंबी होगी अच्छी लंबी आयू ऐसे विक्ति की अवशक रूप से रहेगी तो दोस्तों इस प्रकार मैंने आपको बताया कि किसी विक्ति के हाथ सकते हैं तो मुझे लगता है अवशक रूप से आपको मेरे द्वारा दीगे जानकारी समझ आ गई होगी अगर आपको मेरे द्वारा दीगे जानकारी अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए विशे के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद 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 दोस्तों